साथियों नमस्कार, कैसे आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। उम्मीद है एकदम फर्स्ट क्लास होंगे। आरआरबी यानी रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड बहुत जल्द एक लाख group d के पदों पर भर्ती करने वाला है। इसमें आपके ट्रैकमैन, लाइनमैन, गैंगमैन इस टाइप से एक लाख के समथिंग में पद होने वाले हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि एक लाख पद ये एक ही बार में लेके आएँ, हो सकता है मे बी शुरुआत में ये पचास हज़ार पद निकालें और बचे हुए पचास हज़ार पदों को नेक्स्ट टाइम ये निकालें। लेकिन इसमें आयु क्या रहेगी, सिलेबस क्या रहेगा, योग्यता क्या रहेगी, परीक्षा पैटर्न क्या रहेगा, फॉर्म कब तक आएगा, इन सभी बातों पे हम डिटेल से विचार करने वाले हैं। आपको क्या-क्या पढ़ना होगा ये सारी चीज़ें भी हम लोग कवर करेंगे इसी वीडियो के माध्यम से। चलिए भाई, सबसे पहले मैं मोटी-मोटी सी जानकारी आप लोग को देता हूँ। पोस्ट की संख्या कितनी रहने वाली है? लगभग एक लाख। नोटिफिकेशन कब तक आ सकता है? हो सकता है मे बी दिसंबर 2024 में आपको ये नोटिफिकेशन देखने को मिल जाए। दूसरा, अगर मैं एज की काउंटिंग की बात करता हूँ तो एज आपकी एक एक दो हज़ार पच्चीस को आधार मान के काउंट किया जा सकता है। मे बी पॉसिबल है, ऐसा हो सकता है। अगर हम योग्यता की बात करें तो टेंथ पास योग्यता मांगी जाती है, लेकिन कुछ ऐसी पोस्ट भी हैं जिन पर आईटीआई मांगी जाती है, लेकिन कम से कम आपके पास में टेंथ तो योग्यता में होना ही चाहिए। आप दसवीं पास तो हो ही हो, लेकिन कुछ पोस्ट ऐसी हैं जिसमें अगर आप आईटीआई पास हैं तो ही आप लोग अप्लाई कर पाएंगे, वरना आपके लिए जो शेष पोस्ट हैं वही वर्क करेंगी। ठीक है दोस्त, इतना समझ में आ रहा है? चलिए भाई, इसी में हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब जानते हैं एज का क्राइटेरिया क्या कहता है, यानी एज लिमिट क्या है। कम से कम आप 18 साल और अधिक से अधिक 33 साल के ना हुए हों। जर्नल कैंडिडेट की मैं बात कर रहा हूँ, जर्नल से हैं तो 18 से 33 के बीच की आयु चाहिए। ओबीसी से हैं तो आपको 18 से 36 साल यानी 3 साल की ओबीसी को छूट मिलती है, याद रखो। एससी एसटी से हैं तो लगभग 18 से 38 साल अर्थात 5 साल की आप लोगों को छूट भी प्रदान की जाती है। छूट के साथ आप लोग 18 से 38 में आएंगे, एससी एसटी वाले, ओबीसी वाले 18 से 36 में और जनरल वाले 18 से 33 में आएंगे। एज की गणना एक एक दो हज़ार पच्चीस को आधार मान के किया जा सकता है। तो ये आपका एज लिमिट आपके पास होना चाहिए। अगर मैं आगे बात करता हूँ एग्ज़ाम की, तो एग्ज़ाम आपका सीबीटी मोड में होता है, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है। कंप्यूटर पे आपका एग्ज़ाम कराया जाता है, ऑफलाइन नहीं होता ये एग्ज़ाम, जिसमें आपको समय दिया जाता है नब्बे मिनट का। नब्बे मिनट यानी कि डेढ़ घंटे का आप लोग को समय दिया जाता है, याद रखना। नेगेटिव मार्किंग कितने की होती है? वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग भी होती है। प्रत्येक तीन गलत क्वेश्चनों पे एक आपका सही गलत माना जाएगा, ऐसे आप लोग मान सकते हैं। क्वेश्चनों की संख्या जो पूछी जाती है परीक्षा में वो हंड्रेड आती है, सौ आती है, और जिसके लिए निर्धारित अंक यानी पूर्णांक भी होता है वो सौ ही होता है। सौ अंक की आपकी परीक्षा होगी, सौ ही सवाल आप लोगों से पूछे जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, जिसमें सवाल जो रहेंगे पच्चीस सवाल मैथ से रहेंगे, तीस सवाल रीजनिंग से, पच्चीस सवाल विज्ञान से और बीस सवाल जीके, करंट अफेयर्स इत्यादि से रहेंगे। सौ अंक और सौ क्वेश्चन, याद रखना, सौ प्रश्न सौ अंक। आगे मैं बात करता हूँ, देखिए यहाँ पर मैंने पूरी तरीके से आपके लिए डेकोरेट करके इसे बनाया है, समय भी लगाया है, तो आप लोग ध्यान से ज़रूर देखिएगा दोस्त। रेलवे भर्ती बोर्ड के द्वारा group d के रिक्त पदों को भरने के लिए जल्द ही भर्ती प्रक्रिया स्टार्ट की जाएगी। अभी थोड़ा समय और लगेगा, ठीक है। भर्ती बोर्ड के द्वारा RRB group D 2024 की प्रक्रिया निम्न चरणों में पूरी की जाएगी। पहला सीबीटी मैंने आपको बताया, फिर शारीरिक परीक्षण और फिर डीवी यानी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, और यहाँ आपका मेडिकल वेरिफिकेशन भी आपका हो जाएगा। ये इस आधार से आपकी इस परीक्षा को अंजाम दिया जाएगा, जिसमें आप लोगों को एग्ज़ाम पैटर्न से सबसे पहले गुजरना होगा। सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपको पास करना होगा, एग्ज़ाम के पैटर्न को आपको पढ़ना होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देना होगा, तभी आप लोग पीईटी के लिए जाओगे, है ना, तभी आप लोग दस्तावेज सत्यापन या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाओगे और फिर आप लोग मेडिकल परीक्षण के लिए जाओगे। सौ क्वेश्चनों का मैंने पीरियड बताया था, गणित से पच्चीस सवाल पच्चीस अंक, है ना, रीजनिंग से पच्चीस सवाल पच्चीस अंक, क्या पच्चीस सवाल पच्चीस अंक थे, है ना, सामान्य विज्ञान से तीस सवाल तीस अंक और जीके से बीस सवाल बीस अंक, इस प्रकार से टोटल सौ आपके क्वेश्चन रहेंगे, सौ ही अंक रहेंगे, ठीक है। परीक्षा में सौ क्वेश्चन आएंगे जो कि वस्तुनिष्ठ प्रकार के होंगे, बहुविकल्प है। प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा। परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग वन थर्ड की रखी गई है। उक्त प्रश्न को हल करने के लिए नब्बे मिनट का समय आपको दिया जाएगा, ये भी आप लोग इसमें याद रखना। आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले मैं बात करता हूँ गणित के सिलेबस की कि गणित से आपको क्या क्या पढ़ना है। संख्या पद्धति, बोर्ड मास, दशमलव, है ना, बोर्ड मास, दशमलव, संख्या पद्धति, नंबर सिस्टम जिसे बोलते हैं। बोर्ड मास के लिए हम आपको भिन्न पढ़नी है, जैसे फ्रैक्शन कैसे कहते हैं, आ, आपको L C M S C F पढ़ना है, ठीक है ना, अनुपात, समानुपात, प्रतिशत, मेंसुरेशन, समय कार्य, समय दूरी, साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, लाभ हानि, थोड़ा सा बीज गणित में भी आप लोगों से अलजेब्रा में पढ़ना है। ज्यामिति, त्रिकोणमिति, प्रारंभिक संख्या, वर्गमूल, घनमूल, आयु की गणना, कैलेंडर घड़ी, नल टंकी, कार्य समय आ गया भाई, बिल्कुल ठीक है। प्रतिशतता, प्रतिशत, ये चैप्टर बचा हुआ, प्रतिशत आप लोग इसमें डालना, प्रतिशत इंपॉर्टेंट है, पूछा ही जाता है, ठीक ना। अब चैप्टर कौन सा बचा दोस्त? रेलगाड़ी, याद रखना रेलगाड़ी भी पूछी जाती है। मैं चैप्टर लिख रहा हूँ जो बचा हुआ है, धारा नाप, धारा नाप भी पूछा जाता है, समय दूरी, समय चाल, ये आपका कार्य मजदूरी, पाइप टंकी, ठीक ना, समय काम, ये सब चैप्टर आप लोगों के मैथ से पूछे जाएंगे। वहीं मैं रीजनिंग से बात करता हूँ तो एनालॉजी पूछी जाती है, अनुरूपता पूछी जाती है, वर्णमाला पूछी जाती है, वर्ण मतलब वर्णानुक्रमानुसार संख्या श्रृंखला ये पूछा जाता है, कोडिंग डिकोडिंग, गणितीय संक्रियाएं, संबंध, है ना, प्रतीकों द्वारा प्रस्तुतिकरण, जबलिंग पूछी जाती है, वैन आरेख, आंकड़ा, निर्वाचन पर्याप्तता, कथन निष्कर्ष, कथन निष्कर्ष, कथन तर्क, कारण और निर्णय, समानताएं और अंतर, विश्लेषणात्मक सतर्क शक्ति, वर्गीकरण, दिशाएं, कथन तर्क और धारणाएं, कथन पूर्व धारणा। इसके साथ साथ में कौन से चैप्टर बच गए, ध्यान से सुनना। वर्णमाला बच गया, ठीक है, मैं आपको याद करा रहा हूँ, दिशा बच गया, आकृति बच गई, आकृति आपसे मतलब अलग छटवानी भी, सन्निहित भी और कटिंग वाली आकृति भी, ये भी पूछी जाती है, ठीक है ना। आकृति काउंटिंग भी पूछी जाती है दोस्त, ये ये भी याद रखो। दिशा पूछी जाती है कि भाई किस दिशा में था, ब्लड रिलेशन से, रक्त संबंध से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये भी आप लोगों से पूछा जाएगा। कैलेंडर, घड़ी इत्यादि से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। रेलवे इनसे क्वेश्चन पूछता है, बिल्कुल पूछता है इनसे। एनालॉजी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कथन तर्क हो गया, कथन पूर्व धारणा हो गया, ठीक है ना, कथन निष्कर्ष हो गया, वैन आरेख बिल्कुल पूछा जाता है, वैन आरेख भी पूछा जाता है, ठीक है ना। डिक्शनरी फिलअप करना भी, वर्णमाला से आधारित ढेर सारे सवाल, संख्या श्रृंखला से आधारित ढेर सारे सवाल आरआरबी पूछने का काम करता है, ठीक है। तो ये आप लोगों को रीजनिंग में सिलेबस पूछा जाता है दोस्त, रीजनिंग में आप लोगों को संपूर्ण सा ही सिलेबस लगभग पूछा जाता है। आगे मैं बात करता हूँ विज्ञान की, तो विज्ञान से मापन, ऊष्मा, ठीक है ना, रासायनिक अभिक्रियाएं, अम्ल क्षार लवण, धातु अधातु, कार्बन एवं उसके यौगिक, गति, तत्वों का वर्गीकरण, जैव प्रक्रम, नियंत्रण एवं समन्वय, आनुवंशिकता एवं जैव विकास, जीव जगत की विविधता, पर्यावरण एवं स्वास्थ्य, कृषि, प्राकृतिक संसाधन, पृथ्वी एवं ब्रह्मांड, प्रकाश, चुंबकत्व, है ना, विद्युत, इलेक्ट्रॉनिक, सूचना एवं प्रौद्योगिकी, इस प्रकार से सभी टॉपिक आप लोगों से लगभग पूछे जाते हैं। जीके से पॉलिटी, है ना, अर्थव्यवस्था, प्रौद्योगिकी, पर्यावरण, संस्कृति, स्टैटिक जीके, है ना, याद रखना स्टैटिक जीके पूछी जाती है, विषय से जुड़ी महत्वपूर्ण घटना, विकास, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे, राजधानी देश, राजधानी मुद्रा, ये पूछा जाता है, ठीक ना, अंतर्राष्ट्रीय संगठन पूछे जाते हैं, है ना, जो हाल फिलहाल में पुरस्कार सम्मान मिले हैं ये पूछे जाते हैं, महत्वपूर्ण नियुक्ति किसकी है और इस्तीफे ये पूछे जाते हैं, इतिहास, भूगोल, विश्व अर्थव्यवस्था, परिस्थितिकी और सामाजिक मुद्दे, संविधान पूछा जाता है, ठीक ना, संविधान, राजनीतिक व्यवस्था, ये सारी चीज़ें आप लोगों से जीके में पूछी जाती हैं। स्टैटिक जीके जीके बहुत ज़्यादा मात्रा में पूछी जाती है। करंट अफेयर्स भी आप लोग याद करना, ये भी पूछा जाता है। तो ये नॉर्मल सी जानकारी दी है मैंने, है ना, ये नॉर्मल सी जानकारी दी है। जो टेस्ट को क्वालिफाई करेगा उसे अगले चरण के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें आप लोगों से फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट कराया जाएगा, एफिशिएंसी टेस्ट, जिसमें पुरुष उम्मीद उम्मीदवार को 35 किलोग्राम वजन को लेकर ले जाकर दो मिनट के मतलब दो मिनट के एक अवसर में वजन को नीचे गिराए बिना 100 मीटर तक ले जाना होता है, है ना। दो मिनट के एक अवसर, दो मिनट के एक अवसर में 35 किलोग्राम वजन को 100 मीटर तक बिना गिराए लेकर जाना है दोस्त। वहीं महिला उम्मीदवार को 20 किलोग्राम वजन को उठाकर दो मिनट के दो मिनट के एक अवसर में, एक ही अवसर मिलेगा बस, वजन को नीचे गिराए बिना 100 मीटर तक ले जाना होता है, ठीक है ना। अब दूसरा क्या होता है, 1000 मीटर की दूरी को चार मिनट पंद्रह सेकंड, यानी एक किलोमीटर की दूरी को चार मिनट पंद्रह सेकंड में एक ही अवसर में दौड़ना होता है। दौड़ भी मांगा जाता है, लंबाई कोई मैटर नहीं करती। और यहाँ पे एक किलोमीटर की दौड़ को पाँच मिनट चालीस सेकंड में एक ही अवसर में group d में दौड़ना मांगा जाता है। और लगभग दो गुना अभ्यर्थियों को शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए ये लोग बुलाते हैं, है ना, मेरिट के आधार पर शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। याद रखना, परीक्षा के रिक्तियों की संख्या का दो गुना ही जो कैंडिडेट है उन्हें आमंत्रित किया जाता है। जो आपका जो एग्ज़ाम है उसमें पास होना उसका ज़रूरी होता है, ठीक है ना। यानी या फिर ऐसे मान के चलो ये पीईटी दे रहा है ना, इसमें पास होना ज़रूरी होता है, उनको यहाँ पे बुलाया जाएगा, ठीक है ना। तो याद रखना ये चीज़। चलो बहुत बढ़िया। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा अपने अपने दोस्तों के साथ में। चलिए, जय हिंद, वंदे मातरम।